पश्चिम बंगाल और असम में पहले चरण के लिए मतदान जारी है। सुबह सात बजे से ही दोनों राज्यों में वोटिंग हो रही है। लोग लंबी लंबी कतारों में लगकर भारी संख्या में वोट कर रहे हैं और लोकतंत्र के महापर्व में अपनी अहम भूमिका निभा रहे हैं। वहीं दूसरी ओर मतदान के दौरान सुरक्षा बलों ने भी अपनी कमर कस ली है। चप्पे चप्पे पर पैनी नजर है, बावजूद इसके बंगाल में बवाल मच गया है। साथ ही कई जगहों पर ईवीएम में भी दिक्कत आ रही है। तो कहां कैसे हो रहा है मतदान, देखिए इस चुनावी स्पेशल रिपोर्ट में।
लंबी लंबी कतारों में खड़े लोगों की ये तस्वीरें बताती है कि जनता लोकतंत्र के महापर्व में हिस्सा लेने के लिए कितनी उत्सुक है। असम और पश्चिम बंगाल दोनों राज्यों में पहले चरण के लिए वोटिंग हो रही है। सूरज की पहली किरण के साथ ही लोग बूथ पर पहुंचना शुरू हो गए और भारी संख्या में मतदान कर रहे हैं। बंगाल चुनाव के पहले चरण में जिन 30 सीटों पर चुनाव हो रहे हैं, वहां एक सौ इक्यानवे उम्मीदवार अपनी किस्मत आजमा रहे हैं। तिहत्तर लाख से अधिक मतदाता एक सौ इक्यानवे उम्मीदवारों की किस्मत का फैसला ईवीएम में कैद कर रहे हैं। इन 30 में से अधिकतर सीटें जंगल महल रीजन में हैं। वहीं असम में सैंतालीस सीटों पर पहले चरण के तहत वोट डाले जा रहे हैं। ये सीटें ऊपरी असम और ब्रह्मपुत्र के उत्तरी किनारे के 12 जिलों में हैं। यहाँ मतदाता दो सौ चौसठ प्रत्याशियों के भाग्य का फैसला करेंगे। चुनाव आयोग की जानकारी के मुताबिक सुबह 9 बजे तक असम में आठ दशमलव आठ चार और बंगाल में सात दशमलव सात दो फीसदी मतदान किया गया। लेकिन इस मतदान के दौरान बंगाल में बवाल मच गया है। दरअसल बंगाल में वोटिंग परसेंटेज अचानक कम हो जाने के मुद्दे पर तृणमूल कांग्रेस की ओर से चुनाव आयोग में शिकायत दर्ज कराई गई है। पार्टी की ओर से आयोग को मेल कर इसे देखने की अपील की गई है। TMC की ओर से शिकायत में कहा गया है कि कांठी उत्तर और दक्षिण विधानसभा क्षेत्र में नौ बजकर तेरह मिनट में वोटिंग प्रतिशत अठारह दशमलव चार सात और अठारह दशमलव नौ पाँच फीसदी था। चार मिनट के बाद नौ बजकर इक्कीस मिनट में वोटर टर्नआउट कम होकर दस दशमलव छह शून्य और नौ दशमलव चार शून्य फीसदी हो गया। जहां TMC गड़बड़ी की आशंका जता रही है, तो वहीं नंदीग्राम से बीजेपी के उम्मीदवार शुभेंदु अधिकारी ने चुनाव आयोग को पत्र लिखकर हल्दिया के एडिशनल एसपी पार्थ घोष, हल्दिया एसडीपीओ बारून वैद्य और नंदीग्राम के कुछ पुलिस अधिकारियों पर TMC कार्यकर्ताओं की मदद करने का आरोप लगाया है। अधिकारी ने आयोग से इन्हें हटाने की मांग की है। अब बीजेपी और TMC के बीच चुनाव आयोग के बीच ही तकरार तेज हो गई है। अब देखना होगा कि शाम होते होते सियासत क्या मोड़ लेती है। DB Live ki report.